आज मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक और useful kitchen tips लाई हूँ। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। अक्सर क्या करते हैं हम, सूजी लेके आते हैं और वो ना बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। और ये देखिए, ये मैं सूजी लाई थी, ये तो दुकान से ही ख़राब आई थी। अब इसे क्या करें कि देखिए कितनी इसमें सुरसुरी और ये निकली है। इसको क्या करेंगे, इससे बचने के लिए इसको हम भूनेंगे, इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। और इस ये हमारी इतनी useful kitchen tips है कि इससे हमारी जो सूजी है सालों साल चलेगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और दूसरा, जब जब भी हमको कुछ भी बनाना हो, जैसे सूजी बना, सूजी का हलवा बनाना हो या कुछ और बनाना हो, तो हमें सूजी को ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दूसरा, इसकी जो खुशबू है वो चली, खुशबू है वो चली जाएगी। ये देखिए कितना बढ़िया हुआ है, kitchen tips है। देखिए ब्राउन होती जा रही है सूजी। और क्या करेंगे, इसको हम गरम को नहीं डब्बे में रखेंगे। जब ये सूजी अच्छी तरह से ठंडी हो जाएगी तब हम इसको डब्बे में रखेंगे। और हम जब भी हमें इसको इस्तेमाल करना करना होगा तो हमें इसमें बिल्कुल मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि हमारी सूजी पहले ही भुनी हुई है। ये देखिए सूजी भुन चुकी है और ये गर्म है तो थोड़ा ठंडा हो जाएगी। जब ये ठंडी हो जाएगी तो इसे किसी डब्बे में रख देंगे। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही useful kitchen tips है ये। और दूसरा kitchen tips है कि हम घर में चने लाते हैं, उनमें छिलके लगे रहते हैं। इसको क्या करेंगे, हम किसी कपड़े में रख के इन सारे चनों को इस तरह से अच्छे तरह से मसल लेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। इसी तरह से यूनिक और आसान आपके लिए वीडियो लाऊंगी। ये देखिए कितने ये चने अलग हो गए हैं और इसके छिलके अलग हो गए। अब हम क्या करेंगे, इन चनों छिलकों को अलग करके अपने इन चनों को किसी अच्छे से डब्बे में रख देंगे, साफ सूखे डब्बे में। और अब जब भी आपको इन, इनको इस्तेमाल करना होगा या खाना होगा तो आपको कुछ भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, ना ही ये छिलके आपको परेशान करेंगे। इस तरह से इनको अच्छे तरह से जब।
इसी तरह से इनको मसल लेंगे। और जितने भी आपके पास चने हो, इसी तरह से आप इनको साफ़ करके रखिए। ये देखिए कितने छिलके अलग हो गए और एक भी दाने में छिलका नहीं है। इसी तरह से आप इसको साफ़ कर लीजिए। और हमारी तीसरी kitchen tips है कि जब अब भी हम घी को बना, पकाते हैं तो ये हमारा ज़्यादा दिन चलता नहीं है, ख़राब हो जाता है। तो क्या करेंगे हम इसको सालों साल चलाने के लिए ये है लौंग। हम क्या करेंगे, या तो हम इनको ऐसे के ऐसे ही लौंग को डाल देंगे या इनको पीस लो। इससे जो है ना लो, हमारा जो घी है वो हमारा सालों साल चलेगा, कभी ख़राब नहीं होएगा, ना इसमें कभी खुशबू आएगी। बहुत ही यूनिक kitchen tips है। ये देखिए मैंने इसमें लौंग डाल दी है और अब ये लौंग भी इसके साथ पक जाएगी और इसमें से बहुत सौंधी सौंधी खुशबू आएगी। इसी तरह से इसको छानने के बाद डब्बे में पैक कर लीजिए। अब तीसरा जो kitchen tips है कि हमारे जो मिट्टी के बर्तन हैं, में अगर हम इनको यूज़ ना करें तो वे ख़राब हो जाते हैं, भद्दे से लगते हैं, इन पर फूई लग जाती है। तो क्या करेंगे, पहले अच्छी तरह से इसको धो लेंगे और इसमें डालेंगे हम सरसों का तेल और पूरे मिट्टी के बर्तन पर सरसों का तेल को अच्छी तरह से लपेट लेंगे। इससे हमारा जो मिट्टी का बर्तन है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होएगा और हमें जब भी इसको इस्तेमाल करना करना होगा तो ये ऐसा का ऐसा ही बिल्कुल सही निकलेगा। बहुत ही ध्यान देने वाला ये kitchen tips है, नहीं तो हमारे बर्तन बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। ये देखिए, अब इसे ऐसे रख देना, बिल्कुल नया का नया मिट्टी का बर्तन निकलेगा। और तीस चौथा kitchen tips है कि जब भी हम कढ़ी बनाते हैं या हम कुकर में बनाएं या हम कढ़ाई में बनाएं तो वो ना बहुत जल्द बहुत उबलती है, हम कुछ काम नहीं, उसके उसके पास हमें घंटों खड़ा होना पड़ता है। ये देखिए, ये मैंने कढ़ी बनाई है और ये ना कितनी उबाल आ रही है, बार बार ये कुक कढ़ाई से बाहर निकल रही है और हम इसकी वजह से कुछ काम भी नहीं कर पा रहे हैं। तो क्या करेंगे इसके लिए, इससे बचने के लिए इसमें डाल देंगे हम एक कटोरी। आप इसे एक बार करके देखिए, बहुत ही बढ़िया है। देखिए इसके बाद ना कढ़ी बिल्कुल भी कढ़ाई से बाहर नहीं निकलेगी और हमारी कढ़ी बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट कढ़ी बनेगी। ये देखिए, चाहे कितनी ते, तेज गैस कर लो, कढ़ाई में से कढ़ी बिल्कुल भी नहीं निकल, देखिए निकल रही है। और इसी तरह से हम कुछ और काम भी कर सकते हैं और ये पकती रहेगी हमारी कढ़ी। ये देखिए कढ़ी पक रही है और देखिए बाहर बिल्कुल निकली है ना, बहुत बढ़िया useful kitchen tips. अब एक और kitchen tips है कि हमारी दाल ना अक्सर ख़राब हो जाती है, तो इनको हम क्या करें, एक लेंगे हम सरसों का तेल। अगर आप हिसाब है कि आप दाल कितनी है, अगर जबकि ज़्यादा दाल है तो थोड़ा ज़्यादा तेल ले लीजिए। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसको मिलाएँगे। इससे हमारी दाल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होएगी और हमारी दाल सालों साल चलेगी। ना इसमें कीड़े होएँगे, ना इसमें सुरसुरी कुछ भी नहीं होएगी और बिल्कुल बढ़िया दाल। और जब भी आप इस दाल को इस्तेमाल करेंगे बिल्कुल ऐसी की ऐसी निकलेगी। ये देखिए कितना बढ़िया kitchen tips है। अगर आपको मेरी ये kitchen tips अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट कर करके कहिए, बताइएगा कि आपको मेरी ये kitchen tips कैसे लगी हैं। ये देखिए, अब इसको थोड़ा सा या तो पंखे के नीचे सुखा लीजिए या आप धूप आती हो तो धूप के नीचे सुखा के इसको सूखे डब्बे में अच्छे रख दीजिए और आपकी दाल बिल्कुल सही सलामत रहेगी।